दोस्तों यह समसंग का बारस वाई मोबाईल है और इसमें जो प्राब्लम है कि यह जो सेट आउन करने पर इसका LCD जो है डिस्पले वाइट आता है तो हाई दोस्तों मेरा नाम है बिनुतमार और आप देख रहें विकी ट्रिक्स दोस्तों आज की इस पीडियो में हमें इसी ट तो सही नहीं हुआ तो चली देखते इसको आम किस तरीके से जो रिप्यार करेंगे इसको और अभी इसको कह का और निजिए और तो निकालने के अपास उस ता सप्लाइच करेंगे कि इसके सप्लाइ में कहां से जो है इसके लाइन ब्रेक है या फिर लाइने जो होती है वो ग्राउन हो जाती है तो पिछला मैंने एक वीडियो बनाया था समसंग B110 का तो इसमें भी LCD वाइड का प्रोब्लम था तो इसमें जो था मारा सप्लाइ जो उसका था चेह साथ आठ नम्मर का जो तीनो एकी सप्लाइ होती है तो उसमें जो है स्वाटिंग था और उसी की वज़या से जो है LCD वाइड आ रहा था तो अमने उसको उसमें रिपेर किया था तो आज हम यह सेट आया है बनने के लिए तो इसको हम देखेंगे कि इस तरीके से जो है रि और जो ब्लेक वाला है इसका सप्लाई हम शेक करेंगे पहले तो वही तो तीनो सप्लाई है एक साथ होती है तो यहां पर देख सकते हैं यह जो है ग्राउंड होए यह मतलब माइनस आ रहा है तीन उपर तो जो दिक्कत हमारा इसी से है तो यह जो दिक्कत हमारी जो होती है तीन जगह से होती है तो यह तो यह वाला जो यहां से और दो जो होती है अंदर प्रेट के आपको भी ओपन करके दिखाते हैं तो यह देखें यह किये हो गया और यह जो है यह वाला यह जो आइसी है इसके पगल में चीटर रहता है वह सबस्क्राइब तो भी दिख्क्त राता है और यह कि जो स्क्राइब करेंगे कि यह जो चोटा वाला जो सिम जैक के पास था इसको हम रिव्यू करेंगे और फिर जो है सप्लाई चेक करेंगे अगर सप्लाई सही हो जाता है तो यहां से दिख्क्त था आमारा ठीक है तो इसको चिंटी की साइदे से आसानी से निकाल देंगे तो दोस्तों देखी साड़ चुका था यह और साइद वार्टर डेमेज था इसको थोड़ा क्लीन करेंग तो जो दिक्कत था साइद यहीं से दिक्कत था तो भी देखिए इसको में अच्छी तरीक से जो है क्लीन करेंगे और फिर जो है इसका हम सप्लाई चेक करेंगे प्रेड़ वाला प्रोक्स को ग्राउंड पर राकेंगे और ब्लेक वाले से हम जो है चेक करेंगे इसका जो अगे से से भी हैं भी हो छाएं से साथ हो गया था जिसकी वचास एलसिट्य ice आ रहा था तो एड़िक्न प्रशिक्टीनों जूनें यहां से नहीं होदा यह दोनों पिर हम निकलते हैं मैं और चलिए मैं इसमें जो है डिस्पलेव को करते हैं और चो रिस रिफैंट चरेंगे ठीकए तो रिशीच ben simply सेदाव यह देखिए एक दरफ सेट कर दीजिए और दूसरे दरफ सेट कर दीजिए और यह देखे हो गया उसके बाद एकी बार में LCD लग जाएगा ठीक है तो अभी इमारे डिस्प्ले लग चुका है और फिर हम इसमें चेक करते हैं इसको पैट्री लगाकर और देखते हैं कि यह सही हुआ कि नहीं और तो दोस्तों आप देख सकते हैं पर जो यह प्रॉब्लम था हमारा संसंग 1200 मोबाइल में सब्सक्राइब का वह सही हो चुका है तो अगर आपके पास भी ऐसा अगर प्रॉब्लम करके आता है मोबाइल तो आप भी इस तरीके से देखकर जो है अच्छी तरीके से रिपेर कर सकते हैं अगर दुस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें अगर आप चैनल पर नहीं है